Hello everyone, hi. तो भाई आज हम आ, एक क्वेरी पे बात करने वाले हैं। आई थिंक ये टॉप फाइव क्वेरीज में से है जो बहुत सारे नीट और जेई एस्पायरेंट्स को होती है कि सर हमारा बैकलॉग हो गया, बैकलॉग कैसे कवर करें ना। मतलब मैं जितने भी आस्क मी एनीथिंग सेशन लेता हूँ या क्यू एन ए सेशन लेता हूँ, ये क्वेरी आ ही जाती है ना। तो मैंने हर बार बोला कि मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बना बनाने वाला हूँ, वो आज मैं बना रहा हूँ, है ना। तो उसमें तुम्हारी हर एक एस्पेक्ट है ना, मतलब तुम्हारे हिसाब से जो भी तुम्हारी जो भी सिचुएशन, हर सिचुएशन को कंसीडर करके मैं बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन बता दूंगा ना, ताकि इसको फिर से डील ना करना पड़े। तो चलो स्टार्ट करते हैं, है ना। तो <coughs> स्टार्ट करने से पहले भाई जिन लोगों ने physicsaholics को सर्वाइव सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब कर दो सबसे पहले तो, है ना, यूट्यूब चैनल को। साथ में ये telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। नीट वाले बच्चे नीट का कर लें, जेई वाले बच्चे जेई का कर लें, है ना। NEET underscore physics and the I T JEE underscore physics, दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ना। तो जितने भी न्यू अपडेट्स होते हैं या फिर मेरी जितनी भी free live classes होती हैं, मतलब मटेरियल, डीपीपी, सब कुछ सब कुछ यहाँ पे मिलता है ना, मतलब व्हाट है ना। और physicsaholics की वेबसाइट जरूर देख लेना ना, this is the website of the physicsaholics, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। इसमें बहुत सारा हाई क्वालिटी फ्री मटेरियल मिलेगा, मतलब kota की जितने भी डीपीपीस और मॉड्यूल्स हैं हमने उनको मॉडिफाई करा है न्यू पैटर्न के हिसाब से, और सभी के तुम्हें रिटर्न एंड वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएंगे। That this is completely free, everything is completely ad free, है ना। और यूट्यूब को करिए लेना सब्सक्राइब, है ना। जो लोग इंस्टाग्राम पे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, unacademy पे मुझे फॉलो कर लेना, चाहे तुम आईआईटी जेईई की प्रिपरेशन कर रहे हो चाहे नीट की कर रहे हो, unacademy पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। मेरे बैचेस दोनों में ही है ना, ठीक है। और अभी नए बैचेस वगैरह भी आने वाले हैं जनवरी में, और बाकी जो भी जो भी नए बैचेस वगैरह आते हैं ना, उसकी इंफॉर्मेशन ना तुम्हें telegram पे मिल जाएगी। तो telegram एक ऐसा है चैनल, मतलब चैनल है जहां पे तुम्हें सारे लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक चीज और ध्यान रखना, जो बच्चे डिसाइड करते हैं कि वो मुझसे unacademy Plus पे पढ़ना चाहते हैं, मेरे साथ kota के जो बेस्ट टीचर्स हैं, चाहे फिर वो आईआईटी जेईई या नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो, तुम आ सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो ना। आ, मेरा unacademy पे रेफरल कोड है फिजिक्स लाइव, है ना, इससे तुम्हें टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा and you will be under my guidance. और साथ में तो मुझे this is my Telegram ID है ना, तुम मुझे इस पर मैसेज कर सकते हो तुम्हारी अगर कोई भी क्वेरी है। और जो भी बच्चे सब्सक्रिप्शन लेते हैं फिजिक्स लाइव कोड यूज करके, वो भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ मेरी बहुत सारी free live classes भी होती है ना, और साथ में हम यूट्यूब पे भी एक फ्री सीरीज लाने का प्लान कर रहे हैं ना, जो शायद विद इन ए मंथ आ जाएगी, है ना, तो उसका भी अपडेट telegram पे मिल जाएगा, ठीक है। और ये आई थिंक प्लान्स के बारे में सभी को पता ही है ना, सब्सक्रिप्शन प्लान्स के बारे में, और ज्यादा डिटेल में जानने के लिए मुझे मैसेज कर सकते हो डायरेक्टली। तो चलो स्टार्ट करते हैं ना, बैकलॉग कैसे कवर है ना। तो देखो मैंने यहाँ पे सारी बातें लिख दी है। सबसे पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, क्योंकि मैं सारी चीजों को एक्सप्लेन कर दूंगा ना। आ, फिर इस वीडियो को देखने के बाद तुम इसको देखोगे ना तो तुम्हारी चेकलिस्ट जैसा एक्ट करेगा, है ना, तुम्हें सारी बातें याद आ जाएंगी और तुम इनमें से क्या क्या गलतियां कर रहे हो। तो ले लो भाई एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो <coughs> तो देखो सबसे पहली बात है ना, बैकलॉग हो चुका है ना, कुछ का कम होगा, कुछ का ज्यादा होगा, कुछ का दो तीन क्लासेस का होगा, शायद दो तीन क्लास वाले तो खत्म कर ही लेते होंगे ना, होगा जिनका एटलीस्ट एक वीक, दो वीक, एक महीने, दो महीने, और कुछ का और ज्यादा भी हो सकता है ना। तो सबसे पहली बात तो यार ये सोचना जरूरी है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसपे शायद कभी सोचते ही नहीं है, है ना, कि बैकलॉग हुआ क्यों है ना।
बैकलॉग हुआ क्यों है यार, हो कैसे गया बैकलॉग, है ना। तो अब इसके देखो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, पर सारे रीजन दो कैटेगरी में आएंगे, दो में से एक कैटेगरी में आएंगे ना। क्या तुम्हारी हैबिट्स के कारण हुआ या फिर ऐसे सर्कमस्टेंसेस के कारण हुआ जो तुम्हारे हाथ में नहीं देना, जैसे कि तुम बीमार पड़ गए ना, या फिर कोई ऐसी सिचुएशन आ गई कि तुम क्लासेस नहीं कर पाए, तुम्हें कुछ दिन की छुट्टी लेनी पड़ गई, या फिर तुमने कोचिंग ही लेट ज्वाइन करी, एक हफ्ता, दो हफ्ता, एक महीने, दो महीने, ऑल उसमें कुछ पार्ट तुम्हारी भी गलती हो सकती है, पर ठीक है सर्कमस्टेंसेस से ना। तो देखो अगर इन रीजन के कारण तुम्हारा बैकलॉग हुआ है तो ठीक है, इसमें मतलब तुम्हारी उतनी गलती नहीं है। और देखा जाए तो कहीं ना कहीं सभी के साथ कुछ हद तक इस तरह की सिचुएशन आती है कि कुछ क्लासेस मिस हो जाती हैं, कभी बीमार हो जाते हैं, तो इसमें कोई बहुत ज्यादा दुखी होने की भी जरूरत नहीं है ना। देखो हाँ, पढ़ाई मिस होती है ये बात सही है ना, नुकसान होता है ये बात सही है ना, आ, पर लगभग सभी के साथ होता है। मतलब this is like the part of the journey. मतलब एक तरह से समझो अगर तुम्हारा बैकलॉग हो गया है ना, मतलब this is like one of the steps of success है ना। मतलब सबके साथ होता है यार, लगभग कोई भी बच्चा जो टॉपर से टॉपर होता है ना, उसका भी, उसके साथ भी कभी ना कभी ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ छूट ही जाता है ना। बस अब, अब बैकलॉग हो गया है, मतलब तुम्हारी प्रिपरेशन एक तरह से स्टार्ट हो चुकी है यार। अब इसमें तुम किस तरह से डील करने वाले हो, इसको तुम पॉजिटिव नेगेटिव किस तरह से लेने वाले हो, दैट इज ऑन यू, है ना। दो तरह के बच्चे होंगे, एक तरह के बच्चे सिर्फ रोते रहेंगे, दूसरे तरह के बच्चे वो रियलिस्टिक सॉल्यूशन लेके करेंगे, बाकी के बच्चे कहेंगे नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, रोज यही बोलते रहेंगे बस, है ना। तो डोंट डू दैट, है ना, डोंट डू दैट, है ना। तो ठीक है ना, अपन रियलिस्टिक अप्रोच की बात करेंगे, है ना, जो एक्चुअल में काम करेगा ना, वरना वो नहीं कि क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारे फर्जी वीडियो चले हैं, वो सब यही बोलते रहते हैं बस ये निकाल दो, इतना समय ऐसा कर लो, वैसा कर लो, और ये इतने दिन में ऐसे ऐसे करोगे, और सबको बताया इनमें से कुछ भी काम करता नहीं है ना। तो हम रियलिस्टिक अप्रोच की बात करेंगे जो एक्चुअल में काम करने वाला है ना। तो देखो तुम्हारे सर्कमस्टेंसेस नहीं थे, मतलब तुम्हारा बैकलॉग इसलिए हुआ क्योंकि कुछ सर्कमस्टेंसेस हो गए थे जो तुम्हारे कंट्रोल में नहीं थे, तो सो दैट इज फाइन, उसके लिए तुम्हें इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो वो सीधी सी बात है, है ना, you should never be worried about something which is not in your control, है ना। अगर तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है तो तुम्हें उसकी चिंता नहीं करनी चाहिए ना। तो तुम्हारे लिए ये अप्रोच डेफिनेटली काम करेगा जिसकी मैं बात कर रहा हूं। अब दूसरी जो कैटेगरी है <coughs> बैकलॉग होने की, वो ये हो सकता है, और ये बड़ी डेंजरस वाली है ना, बड़ी डेंजरस वाली है कि भाई तुम्हारा बैकलॉग हुआ तुम्हारी हैबिट्स के कारण, मतलब तुमने सही टाइम पे पहले दिन से कोचिंग ज्वाइन कर ली थी, सब सही था, है ना, तुम बीमार भी नहीं पड़े, घर पे भी कोई दिक्कत नहीं, सब सही था, पर तुम्हारी हैबिट्स के कारण तुम्हारा बैकलॉग हो गया। और मैं बता सकता हूं एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट बच्चे यहाँ पे ऐसे होंगे जिनका हैबिट्स के कारण बैकलॉग हुए हैं। तो ये बहुत ज्यादा डेंजरस है, ये बहुत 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 ज्यादा डेंजरस है। पता है क्यों? क्योंकि तुम्हारी दिक्कत अभी बैकलॉग कवर करना नहीं है, वो तुम्हारी समस्या नहीं है, तुम्हारी समस्या है तुम्हारी हैबिट्स। क्योंकि पता है अभी तुम्हें इस चीज के बारे में परेशान नहीं होना कि तुम्हारा बैकलॉग हो गया उसको कैसे कवर करें, तुम्हें इस चीज के लिए परेशान होना है जो करंट टॉपिक चल रहे हैं तुम उनको बैकलॉग ना होने दो। क्योंकि जो हैबिट्स है ना, अगर तुम पढ़ाई नहीं करो, if you are not studying sufficient number of hours like twelve to fourteen hours every day, है ना, including your classes, schools, coaching and everything, self study and everything, twelve to fourteen hours एक एस्पायरेंट को पढ़ाई करनी चाहिए ना।
तो अगर तुम इतना नहीं पढ़ रहे हो <coughs> और तुम्हारे बैकलॉग हो रहे हैं तो वो वो आदत तुम्हारी अगर आगे भी रहने वाली है ना तो चीजें नहीं होंगी, मतलब प्रोबेबली सिलेक्शन में बहुत दिक्कत आएगी ना। तो हैबिट्स को चेंज करना बहुत जरूरी है। इसमें मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ ना कि तुम कैसे कर सकते हो, पर तुम्हें ध्यान रखना है जब तक हैबिट्स नहीं बदलेंगी तो तुम बैकलॉग वाली चीज तो सोचो ही मत ना, बैकलॉग वाली चीज तो सोचो ही मत कि बैकलॉग कैसे कवर करें, तुम ये सोचो कि आगे कैसे बैकलॉग ना होने दे, है ना। चलो आगे के अप्रोच की बात करते हैं ना, आगे के याद रखना यहाँ पे सारी बातें मैं Realistic करने वाला हूँ, ये मोटिवेशनल सेशन नहीं होने वाला है ना, ठीक है। देखो अगली चीज याद रखना है तुम्हें, है ना, अब जो भी लोग हैं बैकलॉग है ना, जिस भी रीजन से तुम्हारे बैकलॉग है, बैकलॉग कैसे कवर करें सही तरीके से ना, सही तरीके से, ताकि हमें नुकसान ना उल्टा है ना, मतलब हमारे करंट टॉपिक्स ना छूटे इस तरह से। सबसे पहले तो Realistic अप्रोच लेना है भाई। देखो सीधी सी बात है यार, तुम्हारे एक हफ्ते का अगर मान लो बैकलॉग हुआ है तो कवर करने में हो सकता है तुम्हें एक हफ्ता दो हफ्ता लग जाए। अगर तुम्हारा एक महीने का है तो भाई तुम्हें समय लगने वाला है और तुम्हें दिक्कतें भी आने वाली है। अगर तुम्हारे दो तीन महीने का हो गया तो तुम्हें बहुत ज्यादा दिक्कतें आने वाली हैं, है ना, और इमीडिएटली नहीं होने वाला। पर देखो इसका मतलब ये भी नहीं दिक्कतें आ रही हैं, दिक्कतें जिंदगी में हमेशा आती जाएंगी, कभी छोटी दिक्कतें आएंगी कभी बड़ी दिक्कतें आएंगी, पर उसमें तुम किस तरह से रिएक्ट करते हो that is in your control, है ना। तो मतलब दिक्कत तो है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि रो दिक्कत है तो रोने लगे, डिप्रेस हो जाए, बस यही सोचते रहे। दिक्कत है इसका मतलब है we need to do something, we need to act, है ना, और हमको एक best पॉसिबल सॉल्यूशन लेना है और उस पर एक्ट करना है, है ना। देखो लाइफ में कभी भी सब कुछ नहीं मिलता और सब कुछ पाने की कोशिश करनी भी नहीं चाहिए। हमें चाहिए कि जो हमारी करंट सिचुएशन है उसमें हम best क्या कर सकते हैं, क्योंकि पता है यही मतलब that is the only possibility, जो best Realistic पॉसिबल सॉल्यूशन ले सकते हो ना, बस वही पॉसिबिलिटी, उसके अलावा जो भी है वो सब हवाबाजी है। यार मैं अगर पहले स्टार्ट कर देता तो ऐसा हो जाता, दो महीने पहले मैंने प्रिपरेशन चालू कर दी होती तो यहां पहुंच जाता, मैं उससे आगे निकल जाता, मेरा ये टॉपिक कवर हो जाता। ये सब समय बर्बादी है और ये सब लूजर एटीट्यूड है, इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। पास्ट तुम्हारे हाथ में नहीं है, जो हो गया सो हो गया, प्रेजेंट तुम्हारे हाथ में, अब तुम क्या करने वाले हो वो मैटर करता है ना। तो वो Realistic अप्रोच हो, दुखी नहीं होना, तुम्हें एक प्लान बनाना है, तुम्हें यहाँ पे इमोशनल होना ही नहीं है यार। अगर तुम एक आईटीएन या डॉक्टर बनना चाहते हो तुम्हें इमोशनल नहीं होना है, तुम्हें Realistic अप्रोच लेना है, तुम्हें सोचना है ये मेरी सिचुएशन है, मुझे इतना खत्म करना है, मेरे पास इतना टाइम है, ये मेरा प्लान होने वाला है, मैं इसको फॉलो करूंगा, नहीं कर पाऊंगा मैं सब कुछ कवर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतने टाइम में इतना मैक्सिमम किया जा सकता है और वो मैं करूंगा। चलो आज बात करते हैं वो Realistic सॉल्यूशन और वो Realistic अप्रोच तुम कैसे कर सकते हो ना। तो सबसे पहले तो एक चीज ध्यान रखो बैकलॉग कवर करने से पहले, और कई बच्चे इसमें भी गलतियां करते थे और मुझे ऐसे कई बच्चे पता है ना, current topics are always at higher priority than backlogs. ऐसे कई बच्चे देखे ना, जैसे उन्होंने भाई एक महीने पहले मान लो ज्वाइन करा unacademy ज्वाइन करा या फिर कोई भी कोचिंग ज्वाइन करी, अब वो क्या कर रहे हैं जैसे ऑनलाइन में ना, वो क्या कर रहे हैं रिकॉर्डिंग देखना चालू कर दिया, उन्होंने कहा एक महीने का छूट गया है, अब करंट टॉपिक तो उतने अच्छे से समझ में आएगा नहीं, तो उन्होंने कहा चलो पहले जल्दी से अपन रिकॉर्डिंग खत्म कर लेते हैं ना, तो वो रिकॉर्डिंग खत्म करने बैठते हैं। <laughs> तो अब क्या हुआ, उन्होंने उस एक महीने की रिकॉर्डिंग खत्म करी, तब तक अगले एक महीने का बैकलॉग हो गया। और बहुत से बच्चों को ऐसा हो गया था पिछले साल कि उन्होंने कभी वो लाइव क्लासेस करी नहीं पाए, छह छह महीने तक वो रिकॉर्डिंग करते रहे, कुछ लोगों ने दो तीन महीने में कवर कर लिया था। तो ये this is not the right approach, this is not the right approach. याद रखना ये चीज, कभी भी बैकलॉग कवर करने के लिए करंट टॉपिक्स को नहीं छोड़ना, है ना। बहुत सारे बच्चे इस तरह की गलतियां करते हैं ना, याद रखना recorded lectures are not equivalent to live classes, live classes are much more interactive और मच मोर इफिशिएंट, क्योंकि तुम ऑन द स्पॉट अपना डाउट क्लैरिफाई कर सकते हो। तो I would always prefer to attend a live class, है ना।
ठीक है। रिकॉर्डेड लेक्चर के अपना एक अलग तरीका होता है यूज करने का, दैट डिपेंड्स ऑन यू कि तुम्हारी किस तरह से तैयारी होती है। बट मैं पर्सनली लाइव क्लासेस को ज्यादा प्रेफर करता हूं ना, क्योंकि मेरे डाउट्स, मेरे जो भी चीज आ रही है मैं ऑन द स्पॉट पूछ के क्लैरिफाई कर सकता हूँ ना, और उसमें कहीं ना कहीं ज्यादा इंगेजिंग होता है, ज्यादा कनेक्टेड रहता है, दिमाग डेविएट नहीं करता है ना। मतलब पूरे के पूरे एक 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 ऐसा it's like a classroom experience, सब लोग एक साथ पढ़ रहे हैं ना। तो सबसे पहले जो ये ध्यान रखो यार कि करंट टॉपिक को नहीं छोड़ना। कुछ बच्चे इस तरह की भी गलती करते हैं, उनके बड़े बैकलॉग नहीं होते। जैसे अभी मान लो पिछला चैप्टर था मान लो एसएचएम, और अभी वेव्स चालू हो गया ना, तो अभी वेव्स की hcv को होमवर्क मिल गया मान लो hc verma का ना, और उनकी एसएचएम की hcv बची थी। अब आज तुम्हारे पास इतनी टाइम है कि तुम 20 क्वेश्चन कर सकते हो, या तो 20 क्वेश्चन एसएचएम के करोगे या वेव्स करोगे। तो देखो अब, अब नया चैप्टर चालू हो गया ना वेव्स, तो तुम एसएचएम का छोड़ दोगे। अगर तुम्हारे पास 20 क्वेश्चन करने का वक्त है तो तुम वेव्स के 20 क्वेश्चन करोगे, जो करंट टॉपिक तुम उसके करोगे। उसके बाद अगर तुम्हें समय मिलता है तो तुम बैकलॉग के क्वेश्चन करोगे, नहीं तो छोड़ दोगे। दिल पे पत्थर रखो और छोड़ो। ये आना चाहिए, इमोशनल होकर पढ़ाई नहीं करी जाती, बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन लेकर पढ़ाई करी जाती है, वरना तुम्हारी ये सब भी बैकलॉग हो जाएगा और एक टाइम का इतना बैकलॉग हो जाएगा ना कि तुम सहन नहीं कर पाओगे। जैसे जैसे बैकलॉग बढ़ता जाता है, याद रखना, जैसे जैसे बैकलॉग बढ़ता है तुम्हारा कॉन्फिडेंस डाउन होता है। Your confidence is inversely proportional to backlog. Backlog बढ़ेगा कॉन्फिडेंस जाएगा, कॉन्फिडेंस जाएगा, ये चीज ध्यान रखना ना। तो कभी भी करंट टॉपिक नहीं छोड़ना, जितना छूट गया कोई बात नहीं, अगर इसको खत्म करके मैं बैकलॉग कर सकता हूं तो ही करूंगा, वरना नहीं करूंगा। और वह कैसे करना है वही मैं बताने वाला हूं, ठीक है, याद रखना ना। तो करंट टॉपिक्स हमेशा हायर प्रायोरिटी पे होंगे unless the current topic is completely linked. देखो इस चीज को भी समझो ना, जैसे मान लो अभी क्लास में मैं थोड़े फिजिक्स के एग्जांपल देके समझा रहा हूं, पर same thing is relevant for almost every है ना सब्जेक्ट। जैसे मान लो अभी फ्रिक्शन चल रहा है और मान लो तुमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन नहीं पढ़ा, तो भाई तुम करंट टॉपिक नहीं अटेंड कर सकते ना। और वो चीजें हम क्लास में बताते रहते हैं ना, प्री रिक्विजिट भाई इस चैप्टर के लिए क्या है, कितना आना चाहिए कितना नहीं आना चाहिए। अगर तुम्हें न्यूटन लॉज ऑफ मोशन नहीं आता तुम फ्रिक्शन अटेंड ही नहीं कर सकते, तुम बिल्कुल भी नहीं समझ सकते, है ना। स्पेशली अगर तुम इलेवन के स्टूडेंट हो, जैसे ड्रॉपर का बच्चा उसने पहले मान लो थोड़ी बहुत पढ़ाई कर रखी है डिसेंट लेवल पे, तो वो अटेंड कर सकता है, पर उसने ढंग से पढ़ाई नहीं करी तो वो भी अटेंड नहीं कर सकता ना। It also depends on you, है ना, ये चीज समझो ना। तो फिर उस केस में तुम्हें क्या करना है, उस केस में तुम्हें एक रात जागना है, दो रात जागना है, तुम्हें फटाक से सबसे पहले एनएलएम खत्म करना है दो या तीन दिन में। तुम जागो, करो, खत्म करो और आओ लाइव क्लास में, बहुत स्पीड में खत्म करके तुम्हें आना पड़ेगा ना। तो अनलेस अनटिल कंप्लीटली लिंक्ड, उस केस में तुम्हें स्पीड में खत्म करके आना पड़ेगा। और वो स्पीड में कैसे खत्म करना है वो भी मैं बताने वाला हूं, वहां पर भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अभी नीचे आएगा ना, ठीक है। अगली बात, मान लो अभी वर्क पावर एनर्जी चल रहा है ना, मैंने कहा ना मैं फिजिक्स के एग्जाम्पल देके समझाऊंगा ना, और तुमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन नहीं पढ़ा, तुमने अभी ज्वाइन करा, अभी क्लास में टॉपिक चल रहा है, लेट्स से वर्क पावर एनर्जी नया चैप्टर चालू है और तुमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन नहीं पढ़ा है ना, तो देखा जाए तो वर्क पावर एनर्जी समझ अच्छे से समझने के लिए न्यूटन लॉज ऑफ मोशन आना चाहिए, पर उसके बिना भी तुम 90% 95% वर्क पावर एनर्जी कर सकते हो। बात समझो, नहीं आता तब भी, हाँ उतनी अच्छी फीलिंग नहीं आएगी, उतने अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो उस केस में तुम्हें नहीं छोड़ना, उस केस में तुम्हें लाइव वर्क पावर एनर्जी करना है, चाहे वो तुम्हें 90% समझ में आ रहा है, चाहे 95% समझ में आ रहा है, चाहे 85% आ रहा है।
और उसके अलावा तुम्हें जो तुम्हें जो अभी बताएंगे ना, जो तुम्हें थोड़ा सा फ्री टाइम मिलेगा उसमें तुम्हें धीरे पुश पुश करके एनएलएम खत्म करना होगा। This is how you will do it. तो I think ये वाला पॉइंट समझ पा रहे हैं सब लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्लीज ऐसा मत करना कि सब कुछ सारे करंट टॉपिक छोड़ के सीधा बैकलॉग बस रिकॉर्डिंग देखे जा रहे हैं देखे जा रहे हैं। फिर तुम याद रखना तुम्हारा पूरा रिकॉर्डिंग नहीं चलने वाला, तुम्हारा पूरा रिकॉर्डिंग में ही चलने वाला है। मैंने कहा था ना, मैंने यहाँ पे हर एक पॉसिबल केस कवर करने की कोशिश करी है, है ना, हर एक हर एक सिचुएशन किसी भी बच्चे के ना। फिर भी अगर कुछ मिस हो जाए ना तो कमेंट में लिख के बता देना कि सर मेरी सिचुएशन अलग है, तो फिर मैं उसमें रिप्लाई कर दूंगा या फिर कोई नया वीडियो बना दूंगा उस पर ना। बाकी मेरी unacademy पे देखो FREE LIVE CLASSES बहुत सारी होती है, मतलब मंथ में अराउंड ट्वेंटी FREE LIVE CLASSES होती है जिसमें कोई भी आ सकता है, और उसमें तुम मैं जनरली क्वेरीज ही लेता हूँ, तो उसमें आके तुम डिस्कस कर सकते हो, तुम्हारी कोई भी क्वेरी है तो कोई भी बच्चा कर सकता है डिस्कस, है ना। दोस्त क्लासेस आर कंप्लीटली फ्री है ना। अब देखो ना, चलो तो अब मान लिया भाई तुम्हारे दो चैलेट से तुम्हारे एक एग्जाम्पल ले रहे तीन हफ्ते का बैकलॉग है ना, तीन हफ्ते का बैकलॉग, अब तुम्हें वो कवर करना है और तुमने डिसाइड कर लिया भाई मैं करंट टॉपिक साथ में करूंगा तीनों सब्जेक्ट में ना, चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स हो चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, मैं ये तीन अपने करंट क्लासेस करूंगा, उनका होमवर्क खत्म करूंगा, उसके बाद उसके बाद मुझे बैकलॉग करना है ना। तो अब अब देखो बैकलॉग के लिए ज्यादा समय नहीं बचेगा, ये फैक्ट है। तुम कहोगे सर समय नहीं बचता, बिल्कुल नहीं बचता, सही बात है यार। अबे होमवर्क इतना होता है, करंट टॉपिक नहीं हो पाता, क्या बात करो, बैकलॉग तो दूर की बात, करंट टॉपिक नहीं हो पाता भाई, इतना होता है भाई। पढ़ाई जब करते बहुत होता है ना। देखो हमें नोट्स करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं, डीपीपीज भी खत्म करनी है, मॉड्यूल्स भी खत्म करने हैं, है ना, तो बहुत कुछ होता है करने को, है ना। तो बस यही है, तो यहाँ पे तुम्हें पुश करना चालू करना पड़ेगा ना, यहाँ पे पुश करना चालू करना पड़ेगा ना। तो दो तरह से करोगे ना। <laughs> पहले तो सबसे पहले तुम्हारा टारगेट है तुम एक से दो घंटे बैकलॉग कवर करने के लिए निकाल पाओ। आसान बिल्कुल नहीं होगा, आसान क्या, एक मिनट निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा, पर निकालना पड़ेगा। और वो निकलता है जब हम पुश करते हैं ना, निकलता है जब हम टारगेट लेते हैं तो वो निकलता है, है ना। याद रखना जो बच्चा टॉप मार रहा है वो भी, उसको भी उतने घंटे मिलते हैं जितने तुम्हें मिलते हैं ना, है ना। तो समझो हो सकता है कि वो एक चीज एक घंटे में समझ लेता है, तुम्हें उसे समझने में डेढ़ घंटा लगता है, पर ठीक है कोई बात नहीं। उसके बाद भी तुम इंडिया के टॉप कॉलेजेस में जा सकते हो, उसके बाद भी तुम इंडिया के टॉप कॉलेजेस में जा सकते हो ना। तो तुम्हें बाउंड्री पोस्ट है, तुम एटलीस्ट एक घंटा निकालना और निकाल, ये Realistic अप्रोच है, इतना निकाला जा सकता है। कैसे निकालना वो भी मैं बताऊंगा ना। तो पहले तो देखो है ना, सबसे पहले तो तुम्हारी जो लेजीनेस है ना, मेंटल लेजीनेस, उसको हटाना पड़ेगा ना। पुश करो। देखो मैंने कहा ना स्टडिंग आवर्स निकालने वाले बच्चे मैं ऐसे भी जानता हूं फोर्टीन आवर्स दिन में टोटल स्टडी करते हैं। मैं फिर भी ये कहूंगा ट्वेल्व टू फोर्टीन आवर्स तक खींचो total, including your coaching classes, your school, अगर स्कूल जाते हो तो है ना, ऑल तो कोशिश करना कि है ना, मतलब <laughs> पूरा टाइम अपनी प्रिपरेशन पे दे पाओ, वो ज्यादा बेटर होता है ना। तो ट्वेल्व टू फोर्टीन आवर्स टोटल निकालो, self study, coaching classes, school school जो भी सब मिला के टोटल तुम्हें इतना अपना पढ़ाई देना है हर दिन में, है ना। और वो आसान नहीं होगा निकालना, पर पुश करोगे, जब पुश करोगे ना धीरे धीरे तो निकालोगे। लेट से अभी तुमने काउंट करा मैं टोटल नौ घंटे पढ़ता हूँ, पुश कर भाई इस हफ्ते दस घंटे पढ़ना है, कुछ भी हो जाए मुझे दस घंटे निकालने पढ़ने के लिए, फिर ग्यारह घंटे कर, फिर बारह घंटे कर, एक हफ्ते एक एक घंटा करके बढ़ा हर हफ्ते ना, तो बढ़ेगा, पुश कर। तो यहां से तेरा समय निकलना चालू होगा ना, ठीक है। तो उससे जो करंट टॉपिक्स के भी अगर तुम्हारे छूट रहे थे ना वो भी कवर होने लगेंगे। पुश तो करना पड़ेगा, देखो बिना इसको तो नहीं होगा, आसान तो बिल्कुल नहीं है ना, आसान तो बिल्कुल नहीं है निकालना ना, तो करना तो पड़ेगा ना। उसके अलावा एफिशिएंसी, इसमें मैं ऑलरेडी एक बहुत डिटेल वीडियो बना चुका हूँ ना।
तुम सोच के देखना, जो तीन घंटे तुम घर पे पढ़ते हो और जो तीन घंटे तुम एग्जाम हॉल में बैठते हो ना, जब तुम मॉक टेस्ट देते हो अपनी नीट और जेई के, क्या तुम्हारा दिमाग सेम एफिशिएंसी के साथ काम करता है या फिर एग्जाम में बहुत ज्यादा तेजी से चल रहा होता है? तो सोच के देखो, कई बार क्या होता है, वो जो एग्जाम हॉल में तुम तीन घंटे बैठ के कर रहे हो और घर पे आलसियों के साथ तीन घंटे बैठ के कर रहे हो, फिर मैसेज चेक कर लिया तुमने, ये कर लिया, फिर व्हाट्सएप पे किसी का आ गया, फिर उठ के कुछ खा लिया, फिर दो मिनट मम्मी से बात कर ली, फिर किसी का फोन ले लिया, दे आर नॉट इक्विवेलेंट। तुम कहने के लिए तीन घंटे बैठो पर उसमें तुमने मुश्किल से एक डेढ़ घंटे पढ़ाई करी है। मैं बता रहा हूं मैक्सिमम लोगों की अगर पढ़ने की एफिशिएंसी निकालूंगा, अगर तुम दस घंटे पढ़ने बैठते हो तो मुश्किल से पच-, पांच या छह घंटे पढ़ते हो, है ना। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट होती है मैक्सिमम लोगों की, कुछ लोगों की थर्टी फोर्टी परसेंट होगी। तो एफिशिएंसी काउंट करनी पड़ेगी। इसमें मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखा है, उसकी, उसकी लिंक मैं डाल दूंगा ना, तो ये कर लेना। तो मैं एफिशिएंसी, अपनी एफिशिएंसी बढ़ानी पड़ेगी। मतलब अगर तुम दस घंटे पढ़ने बैठे हो तो एटलीस्ट उसमें से तुमने आठ घंटे पढ़ाई हुई, एटी परसेंट एफिशिएंसी अच्छी होती है, हंड्रेड हंड्रेड तो किसी की नहीं होती इतनी एफिशिएंसी, है ना। तो इस पे तुम्हें देखना पड़ेगा, तो ये करना पड़ेगा, तो इससे तुम्हें टाइम निकलना चालू होगा ना। उसके बाद भी हो सकता है कि भाई तुम्हारे करंट, पहले तो तुम्हें यहाँ फायदा तो यहीं से होना स्टार्ट हो जाएगा, तुम करंट टॉपिक्स में पहले जितना कर पा रहे थे उससे ज्यादा कर पाओगे ना। तब उसके बाद तुम्हें याद रखना, तुम्हें अपना एक घंटा असाइड कर देना, एटलीस्ट एक हो सके तो दो, है ना, एटलीस्ट एक घंटा तुम्हें साइड में रख देना बैकलॉग कवर करने के लिए, उसमें फिर बैकलॉग करना है ना। पर पहले दिन में स्टार्टिंग के आवर्स में करंट टॉपिक तुम्हारा खत्म होगा ना। तो अब मान लो देखो करंट टॉपिक में हो सकता है कि तुमने डीपीपी कर ली, अब मॉड्यूल की तीनों एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे लेट से, कोई बात नहीं, एक्सरसाइज बंद कर लो, एक्सरसाइज टू कर लो, तीसरी छोड़ दो, कोई बात नहीं, वन टू करने के बाद एक डिसेंट नॉलेज हो जाती है, या फिर सिर्फ एक्सरसाइज बंद कर लो तो डिसेंट प्रैक्टिस हो जाती है। उसके बाद अपना जो एक घंटा तुमने अलॉट करा है ना बैकलॉग के लिए, उसको बैकलॉग दो। अब उस एक घंटे में क्या करना है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। First try to cover only classes and notes without missing current topic, है ना। करंट टॉपिक तो मिस करनी नहीं है, वो तो है नहीं, उसकी तो बात ही नहीं है, वो तो मिस करनी नहीं है। अब देखो जैसे तुम्हारा मान लेते हैं लेट से तुम्हारा वर्क पावर एनर्जी चल रहा है, तुम्हारा एनएलएम फ्रिक्शन सर्कुलर मोशन छूटा है और ऐसी बाकी सब्जेक्ट में भी छूटा हुआ है, लेट से छूटा हुआ है ना, ठीक है। तो अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें न्यूटन लॉज ऑफ मोशन की तुमने रिकॉर्डिंग क्लासेस देखी, अपने नोट्स बनाए और नोट्स के सारे क्वेश्चन सॉल्व करे जितने भी करवा रखे हैं टीचर ने, उनको अच्छे से सॉल्व करो, उनको अच्छे से नोट्स बहुत अच्छे से क्लेरिफाई होने चाहिए ना, उन सबको बहुत अच्छे से समझ लिया। अब उसके बाद ये मत करना कि न्यूटन लॉज ऑफ मोशन की डीपीपी और मॉड्यूल सॉल्व करने लगो और उसके बाद फिर फ्रिक्शन पे जाओ, है ना। वैसे तो ऑफकोर्स उससे ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, पर अब तुम्हारे पास इतना वक्त नहीं है इतना, क्योंकि तुम्हें क्या करना है, तुम्हारा टारगेट अब जो बैकलॉग है, जो लेट से तुम्हारे पांच चैप्टर बैकलॉग है टोटल सारे सब्जेक्ट मिला के, तो उन पांच चैप्टर में तुम्हें भी एक्सपर्ट नहीं बनना है। तुम्हारा टारगेट है सबसे पहले वो पांच चैप्टर की बेसिक नॉलेज तुम्हें हो जाए, ताकि आगे के जो चैप्टर चल रहे हैं, जो करंट टॉपिक चल रहे हैं, वो तुम्हें बहुत अच्छे से समझ में आने लगे। अभी तुम्हें वर्क पावर एनर्जी सिर्फ नाइंटी परसेंट समझ में आ रहा है, टेन परसेंट इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि वो न्यूटन लॉज ऑफ मोशन से लिंक्ड है, समझ लो ना, एग्जाम्पल के लिए ना। तो जब तुम न्यूटन लॉज ऑफ मोशन के सारे लेक्चर देख लोगे तो वो कवर, वो वाला, वो, वो, उसमें से बहुत सारा पार्ट समझ में आने लगा। फ्रिक्शन के तुम लेक्चर देख लोगे तो वाला पार्ट भी समझ में आने लगेगा। अब इसके आगे जो चैप्टर्स आएंगे तुम उनके लिए तैयार हो जाओगे। तो कहने का मतलब यह है कि अगर तुम्हारे पांच चैप्टर मिसिंग है तो उन पांच चैप्टर रोज एक एक दो दो घंटे का टाइम निकाल के उन पांच चैप्टर का <laughs> सबसे पहले तुम्हें क्लासेस और नोट्स अच्छे से कंप्लीट करने हैं, पर उसमें तुम्हें अभी डीपीपी या मॉड्यूल सॉल्व नहीं करने। देखो Realistic, मैंने कहा था ना Realistic सॉल्यूशन लेना, Realistic सॉल्यूशन। उसके बाद जब इतना खत्म हो जाएगा जब ये पूरे नोट्स खत्म हो जाएंगे उसके बाद तुम उनकी उठा के सबसे पहले डीपीपी खत्म करोगे, पहले चैप्टर की डीपीपी, फिर दूसरे डीपी चैप्टर की डीपीपी, तीसरे चैप्टर की डीपीपी, है ना। इस तरह से करना होगा ना, इस तरह से तुम पुश कर सकते हो। पर ऐसा मत करना कि एक चैप्टर में सब कुछ कर लिया और बाकी के चैप्टर बैकलॉग ही पड़े, डोंट डू दैट, है ना। और ये करने में भी दिक्कत आएगी, इतना आसान नहीं होगा, सुनने में हो सकता है आसान लग रहा हो, इतना आसान नहीं होगा। ये पुश करना उस समय जब तुम पढ़ने बैठोगे ना एक्चुअल में, अगर तुम नौ घंटे बैठते हो तो बारह घंटे पढ़ना मुश्किल होगा स्टार्टिंग में, पर असंभव नहीं है। और आसान तो है ही नहीं ना एग्जाम, मुश्किल मुश्किल ही तो करना, आसान काम करना किसको यार, है ना। तो ये हो गया ना। अगली चीज, ये ये कुछ चीजें बता रहा हूँ जो गलतियां बच्चे जनरली कर रहे होते हैं ना, ये नॉर्मल स्टूडेंट भी करते हैं जिनका बैकलॉग नहीं होता, कि हमारी प्रिपरेशन कंप्लीट नहीं हो पाई तो हम मॉक टेस्ट नहीं देंगे। नेवर डू दैट. अगर तुम मॉक टेस्ट नहीं होगे तुम्हारा सिलेक्शन पक्का नहीं होने वाला, फाइनल एग्जाम में पक्का नहीं होने वाला है। हर मंथ तुम्हें देने हैं, जो जैसे तुम अगर मुझसे पढ़ रहे हो तो हर संडे को तुम्हारे क्विजेस होते हैं फिजिक्स के, वो तुम्हें देने ही देने हर संडे, वो करंट टॉपिक पे होते हैं, फर्क नहीं पड़ता तुम्हारा कितना बैकलॉग है, चाहे तुम जीरो नंबर लाओ पर तुम मॉक टेस्ट दोगे। और हर मंथ में जो प्रॉपर तुम्हारा जेई और नीट के लिए पैटर्न पे होता है वो भी तुम दोगे मॉक टेस्ट, तुम्हें देनी है चाहे जीरो नंबर आए। देखो याद रखना, प्रिपरेशन कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होती और किसी की नहीं होती, और कभी भी सही टाइम और सही सर्कमस्टेंसेस पूरी जिंदगी में कभी नहीं आने वाले। ऐसा कोई दिन नहीं आएगा तुम्हारे जीवन में तब तुम कहोगे अब मैं हंड्रेड परसेंट रेडी हूं। जो ए I R वन लाता है ना वो भी रेडी नहीं होता है। तो जो भी प्रिपेयर पूरी जिंदगी में बता रहा हूं, it is not just about your exam JEE और नीट, ये पूरी जिंदगी के लिए ट्रू है। तुम कभी भी किसी भी चीज के लिए हंड्रेड परसेंट रेडी नहीं होगे, पर इसका मतलब है तुम ये नहीं है तुम नहीं करोगे, तुम बस करोगे, यू विल डू दैट. तो तुम्हें देना है मॉक टेस्ट चाहे कितने भी नंबर आए, है ना, ना समझ में आई? ये वाली चीज मत करना कि बस बैकलॉग हो गए पांच चैप्टर तो मैं, मैंने वर्क पावर एनर्जी पढ़ लिया है पर मैं उसका मॉक टेस्ट नहीं दूंगा। नहीं, तुम दोगे उसका मॉक टेस्ट, है ना। ओ भाई ये सब तो ठीक है, बैकलॉग कवर अवर करना, मैंने कहा था ना सबसे बड़ी दिक्कत तो ये नहीं है कि बैकलॉग कवर करना, सबसे बड़ी दिक्कत है जो आगे टॉपिक्स हैं, जो टॉपिक्स अभी चल रहे हैं और जो टॉपिक्स फ्यूचर में आने वाले हैं, उन्हें बैकलॉग नहीं होने देना। बेटा सबसे पहले तो ये करो, ऊपर वाले सबसे ज्यादा पॉइंट्स तो इंपॉर्टेंट तो ये, क्योंकि यही नहीं करा तो फिर और बैकलॉग बढ़ जाएंगे। तो बेटा आज तक कसम खा लो चाहे कुछ भी हो जाए, बैकलॉग होने नहीं देना। देखो बैकलॉग बहुत गंदी चीज होती है और बैकलॉग कवर करना एक्चुअल में बहुत मुश्किल होता है। मैंने कहा था ये मोटिवेशनल नहीं है, Realistic सेशन है। तो सबसे पहली कसम तो ये खा लो कि आज के बाद एक भी टॉपिक का बैकलॉग नहीं होने देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे एक घंटा एक्स्ट्रा पढ़ना पड़े, चाहे मूवी मिस करने के पड़े, चाहे दोस्तों से मिलना मिस करने, सब कुछ मिस कर देंगे, सब कुछ छोड़ देंगे, पर भाई बैकलॉग नहीं होने देंगे। देखो कितना समय, थोड़े दिन में एग्जाम आने वाला है, चाहे तुम ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए प्रिपेयर कर रहे हो चाहे ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए, और ये वो समय जो तुम्हें पूरी जिंदगी याद रहने वाला है ना, ठीक है। इसके आगे एक चीज और बोलूंगा भाई, हो सकता है इस सेशन का तुम्हें मोटिवेटेड फील हो, पर सिलेक्शन मोटिवेशन से नहीं डिसिप्लिन से होते हैं। तो अगर इस सेशन के बाद जाके तुमने पढ़ाई नहीं करी, टाइम टेबल नहीं आया, कोई Realistic अप्रोच नहीं लिया ना, तो इसका कोई पॉइंट नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसी के साथ एंड करते हैं और इस सेशन की मैं लिंक डाल दूंगा ना, ठीक है। इसके अलावा जो लोग भाई मुझसे पढ़ना चाहते हैं फिजिक्स है ना, और मेरी टीम से पढ़ना चाहते हैं ना, जो kota के best टीचर्स हैं, चाहे तुम आई I T JEE की प्रिपरेशन करो चाहे नीट की, unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। This is my referral code physics life ना। इसको लेने के बाद भाई मुझे मैसेज कर देना, लिंक वगैरह तुम्हें डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी ना मुझे कॉन्टेक्ट करने की, ठीक है। बाकी telegram पे जरूर फॉलो कर लेना, जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो यहीं पे आएंगे। physicsaholics की वेबसाइट बहुत अच्छी है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और भाई अच्छा लगा हो तो अपने किसी दोस्त वोस्त के साथ शेयर कर लेना, एक दो जो तुम्हारे पढ़ने वाले दोस्त हो। चलो bye bye guys, see you, bye bye.